जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार में। कैसे हैं आप लोग बताइए। अब यहाँ से देखो औसत में आप सभी बच्चे जो है एकदम बड़े ध्यान से मेरी बातों को समझना सीखना यहाँ पे कि alligation का प्रयोग हम औसत में कैसे कर पाएँ। एकदम जीरो लेवल से शुरू करूँगा alligation को और सारी बातें हम आपको बताएँगे, सारी चीज़ें हम आपको सिखाएँगे, समझाएँगे, सब कुछ हम आपको क्लियर कराएँगे। बड़े ध्यान से आपको सीखना होगा यहाँ पे। अब देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, alligation लिखा हुआ है। Alligation का मतलब क्या होता है? Alligation का मतलब होता है, देखो alligation एक ऐसा टॉपिक है जो काफ़ी जगह पर आपको मदद करता है। हम आपको alligation एक अलग चैप्टर पढ़ाएँगे भी और मिश्रण यानी mixture के बाद पढ़ाएँगे। बट alligation क्या है और इसका कहाँ पर इस्तेमाल होता है? तो जब भी हम किसी दो तरह के क्वांटिटी को बनाकर कुछ नया बनाने की कोशिश करते हैं, दो तरह की क्वांटिटी को मिला के कुछ हम नया बनाएँगे, तो वहाँ क्या इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पर हम alligation का प्रयोग करते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे आप समझिए, मैंने कहा कि एक क्लास में मान लीजिए कि लड़कों का औसत वजन हमारा कितना है, तो लड़कों का औसत वजन हमारा मान लीजिए यहाँ पर लड़कों का औसत वजन हमारा हो जाएगा मान लीजिए तीस किलो यहाँ पे, ठीक है। और एक क्लास में हमारा लड़कियों का औसत वजन हमारा कितना है, तो हम बोलेंगे लड़कियों का औसत वजन हमारा मान लीजिए कि पच्चीस किलो। और पूरी क्लास का औसत वजन कितना है, तो पूरी क्लास का औसत वजन हमारा अट्ठाईस किलो। तो यहाँ पर मेरे भाई लगेगा alligation, और ये बताएगा क्या, तो ये हमें लोगों की संख्या का अनुपात बताएगा कि ये किस अनुपात में है मेरे भाई, ठीक है। लड़कों का एक तरफ रखिए, लड़कों का एक तरफ रखिए और बीच में मेरे भाई पूरी की पूरी क्लास का रखिए, क्योंकि ये पूरी की पूरी क्लास हमारी जो है वो लड़कों और लड़कियों से ही मिलकर बनी है, ठीक है। तो आप इतना समझ जाएँगे कि अच्छा ठीक है, लड़कों को एक तरफ रखना है, लड़कियों को एक तरफ रखना है और बीच में पूरी क्लास का औसत रखना है। अब जब यहाँ पर हम alligation लगाएँगे तो हमें मिलेगा क्या, तो देखो जैसे average का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, तो बोलोगे सर श्रम और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, नंबर हो जाएगा सर। यानी alligation लगाने में अगर आप average में alligation लगा रहे हैं तो आपको रेशियो किसका मिलेगा, नंबर का मिलेगा। आपको रेशियो किसका मिलेगा, तो नंबर का मिलेगा। जो हमेशा नीचे होता है हमें उसी का रेशियो मिलता है। तो ये एक average है, ये भी एक average है और ये भी एक average है। तो अगर हम average में alligation लगा रहे हैं तो हमें संख्याओं का अनुपात मिलने वाला है। अब ये संख्याओं का अनुपात कैसे मिलेगा, तो वो देखिए, कभी भी alligation में क्या होता है, जो बीच वाली संख्या होती है ना वो हमेशा इन दोनों के बीच में होती है, एक संख्या से छोटी होती है और एक संख्या से बड़ी होती है। तो क्या होगा, बड़ी वाली इसको घटाएगा, तीस में से मेरे भाई अट्ठाईस घटाया जाएगा तो कितना आएगा, दो आएगा। और अट्ठाईस में से पच्चीस घटाया जाएगा तो कितना आएगा, तीन आएगा। यानी तीन और दो मेरे भाई क्या होगा, तो अनुपात हो गया। और किसका अनुपात हो गया, तो मेरे भाई यहाँ पर ये नंबर का अनुपात हो गया। किसका अनुपात हो गया, तो ये हमारी संख्याओं का अनुपात हो गया।
कोई दिक्कत की बात है? नमस्कार सर। कोई परेशानी की बात है? कोई दिक्कत की बात है? तो यानी हमने यहाँ पर इतना सीख लिया कि जब भी हमें अगर मान लीजिए alligation का प्रयोग करना पड़े, जब भी हमें एक तरीके से alligation का प्रयोग करना पड़े, तो हम यहाँ पर बोलेंगे कि ये हमारा बॉयज़ का average हो जाएगा, यहाँ पर ये हमारा जो है वो गर्ल्स का average हो जाएगा। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, तो हम यहाँ टोटल का average लिखेंगे। और दोस्तों ये जब हमें देगा, रेशियो देगा यहाँ पर, तो ये बॉयज़ का हमारा नंबर देने वाला है कि बॉयज़ की संख्या कितनी थी, और रेशियो हमें किसका मिलेगा, तो रेशियो हमें यहाँ पर जो है वो गर्ल्स का हमें नंबर मिलेगा कि गर्ल्स का रेशियो हमारा कितना है। ये छोटी छोटी बातों को आपको समझना है, जीवन भर मेरी बातों को ध्यान रखना है कि आदित्य सर ने ये बात बताया था कि एक तरफ लड़कों का औसत, एक तरफ लड़कियों का औसत, एक तरफ टोटल का औसत, यहाँ पर इनके संख्याओं का अनुपात। ठीक है sir, class notes hand written होगा क्या? बिल्कुल, जो हम आपको पढ़ा रहे हैं यहीं आपको मिलेगा। ठीक है, आ जाइए तो क्वेश्चन में पढ़िए जरा, क्वेश्चन नंबर 64 हमारा chsl में जो है पूछा गया, बड़ा प्यारा सा सवाल है, वो पढ़िए आप। यहाँ पर क्या बोला गया, कहा गया एक कॉलेज में 132 छात्रों के अंकों का औसत हमारा इतना है, यानी ये पूरी क्लास का हमारा औसत है, लड़कों का नहीं है, लड़कियों का नहीं है, पूरे के पूरे 132 छात्रों का है। ठीक है, यदि उत्तीर्ण छात्रों के अंकों का औसत हमारा इतना है, अनुत्तीर्ण छात्रों के औसत हमारा इतना है, तो उत्तीर्ण छात्रों के कुल अंकों का अनुत्तीर्ण छात्रों के कुल अंकों का अनुपात हमारा क्या होगा। यानी यहाँ पर ये जो क्लास हमारी बनी है, ये क्लास हमारे लड़के और लड़कियों से मिलकर नहीं बनी है, ये क्लास हमारे पास और फेल स्टूडेंट से मिलकर बना है। आप पढ़ेंगे यहाँ पर तो बोला गया है कि average marks of 132 student of a college is इतना। चलिए मान लेते हैं कॉलेज है और ये कॉलेज गुरु गोविंद सिंह कॉलेज मान लेते हैं, कोई है एक कहीं पर होगा, ठीक है, मान लेते हैं। उस कॉलेज में 132 बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं और हर किसी का हम एक टेस्ट करवाएँ मैथ्स का average का ही, और उसमें सबका औसत अंक निकल कर आया 50। बोला गया if the average marks of pass student is 55 and average marks of fail student is 35। जाहिर सी बात है जब मैं उस क्लास में टेस्ट कराऊंगा तो दो ही स्थिति बनेगी, या तो बच्चे पास करेंगे नहीं तो बच्चे फेल करेंगे। तो पास करने वालों का औसत 55 है, फेल करने वालों का औसत हमारा 35 है। ठीक है, बोला गया then what will be the respective ratio of total marks of pass student and total marks of fail student. यहाँ पे उनका रेस्पेक्टिव रेशियो हमारा क्या होगा। मैंने कहा कोई बात नहीं भाई, सबसे पहले भावनाओं को समझो यहाँ पर। ठीक है, average निकालने के लिए किसकी आवश्यकता होती है, सारी बातें हम लोग तरीके से समझेंगे और सारी बातों को हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले जो पूरी की पूरी क्लास बनी है हमारी, वो किससे बनी है, तो एक तरीके से पास वाले बच्चों से और एक तरीके से किससे, फेल वाले बच्चों से, यही बना हुआ है। तो पास वाले का औसत यहाँ देखते हैं, देखो पास को यहाँ पर लिखेंगे, लेफ्ट में लिखेंगे, और फेल को यहाँ पर कहाँ लिखेंगे, तो मेरे भाई राइट में लिखेंगे, और बीच में किसको लिखेंगे, तो बीच में हम यहाँ टोटल को लिखेंगे। मैं बस अभी लिख रहा हूँ यहाँ पे। और ये रेस्पेक्टिव रेशियो हमारा देगा किसका, तो यहाँ पर संख्याओं का अनुपात देगा कि किस संख्याओं में लोग जो हैं हमारे पास हुए हैं, फेल हुए हैं और क्या क्या हुए हैं।
तो बोला गया मेरे भाई पास करने वाले बच्चों का औसत हमारा कितना है तो पचपन है, फेल करने वाले बच्चों का औसत हमारा कितना है तो पैंतीस है, टोटल हमारा बच्चों का औसत हमारा कितना है तो पचास है। ये संख्या हमेशा बीच में होती है, एक से कम और एक से ज़्यादा। अगर हम इनका रेशियो लेंगे तो रेशियो हमें क्या मिलेगा वो देखो, पचपन बड़ा है तो पचास को घटाएगा वो भी डायगोनली, तो मेरे भाई कितना आ जाएगा पाँच, और पचास में से अगर हम पैंतीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा पंद्रह आ जाएगा। यानी रेशियो हमारा कितना निकल कर आएगा तो तीन अनुपात एक निकल कर आएगा मेरे भाई। यहाँ किसका निकल कर आएगा तो तीन अनुपात एक निकल कर आएगा यहाँ पे, ठीक है। अब क्वेश्चन में मेरे भाई क्या बोला गया तो what is the respective ratio of total marks of pass student and total marks of fail student. और यहाँ पर ये हमारा क्या आया है तो ये हमारा नंबर का रेशियो आया है। ये हमारा किसका रेशियो आया है तो नंबर का रेशियो आया है कि किस संख्या में, मतलब जैसे मानो पास करने वाले बच्चे क्लास में तीन है तो फेल करने वाले बच्चे क्लास में कितने हैं तो एक बच्चा है। ये हमारा किसका रेशियो निकल कर आ गया तो यहाँ पर संख्या का। लेकिन क्वेश्चन में हमसे संख्या का अनुपात नहीं पूछा है। आप में से अगर ऐसा लग रहा हो कि यार ऑप्शन जो है वो गलत दिया गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एक परसेंट भी ऐसा नहीं है। अभी समझिए मेरी बातों को लेकर। एक सौ बत्तीस छात्रों का औसत अंक हमारा इतना है, उत्तीर्ण करने वाले छात्रों का औसत अंक हमारा इतना है, अनुत्तीर्ण करने वाले छात्रों का औसत अंक हमारा इतना है। उत्तीर्ण छात्रों के कुल अंकों और अनुत्तीर्ण छात्रों के कुल अंकों का क्रमशः अनुपात क्या होगा, उनके टोटल मार्क्स का मेरे भाई जो है वो बोला गया है कि उनका टोटल मार्क्स का हमें रेशियो बताना है। मैंने कहा ठीक है भाई, यहाँ पर उनके संख्या का अनुपात आ चुका है तो हमें यहाँ ये पता करना है कि पास करने वाले बच्चे कितने थे और फेल करने वाले बच्चे कितने थे। तो हम यहाँ पर क्या देखेंगे वो समझो। हम बोलेंगे सर ये तीन यूनिट है और ये एक यूनिट है, कुल मिलाकर कितना यूनिट हो गया तो बोलेंगे चार यूनिट। और यही चार यूनिट दोस्त हमारा किसके बराबर में है तो यही चार यूनिट हमारा एक सौ बत्तीस बच्चों के बराबर में है। तो एक यूनिट का मान हमारा कितना हो जाएगा तो बोलेंगे एक यूनिट का मान हमारा तैंतीस हो जाएगा। एक यूनिट का मान हमारा कितना हो जाएगा तैंतीस हो जाएगा। एक यूनिट का मान हमारा कितना हो जाएगा तैंतीस हो जाएगा। यानी एक यूनिट बराबर तैंतीस बच्चे, तो तीन यूनिट बराबर निन्यानवे बच्चे और एक यूनिट बराबर तैंतीस बच्चे। हमें क्वेश्चन में क्या बोला गया है तो बोला गया है यहाँ पर, ठीक है, respective ratio of total marks of pass and total marks of fail. तो अगर हम यहाँ पर पास का टोटल निकालते हैं और यदि हम यहाँ पर मेरे भाई जो है वो फेल का टोटल निकालते हैं तो इनका रेशियो कैसे निकालेंगे। ये हमारे पास का टोटल है और ये हमारे मेरे भाई फेल का टोटल है। तो सबसे पहली बात यहाँ पर पास करने वाले बच्चों का औसत नंबर कितना है तो बोलोगे पचपन, फेल करने वाले बच्चों का औसत नंबर कितना है तो पैंतीस। इनके एक बच्चे के चलते इतना नंबर, तो पास करने वाले बच्चे है कितने, तो आप बोलोगे ऐसे भी हटा लो, पहले इनको हटा के आप एक काम करो बच्चों की संख्या लिख लो। आप बोलोगे एक यूनिट का मान तैंतीस है तो पास करने वाले तीन यूनिट बच्चे हैं तो तीन यूनिट का मान कितना होगा तो बोलोगे थ्री इंटू थर्टी थ्री। आप ऐसे लिख सकते हो, हालांकि इसकी आवश्यकता नहीं है बट मैं फिर भी समझा रहा हूँ। थ्री इंटू थर्टी थ्री। और फेल करने वाले कितने बच्चे हैं तो एक यूनिट मतलब ये हमारा फेल करने वाले बच्चों की संख्या है। तो ये पास करने वाले बच्चों की संख्या, ये फेल करने वाले बच्चों की संख्या। पास करने वाले में एक बच्चा कितना नंबर लेकर आता है तो पचपन, और फेल करने वाले में एक बच्चा कितना लेकर आता है पैंतीस। ये मेरे भाई इनके टोटल मार्क्स का रेशियो हो जाएगा कि सर एक बच्चे का इतना नंबर तो टोटल बच्चे का इतना नंबर, एक बच्चे का इतना नंबर तो ये टोटल बच्चे का इतना नंबर। हम इस तरीके से यहाँ पर जो है वो हम कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हालाँकि कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं थी क्योंकि देखो तैंतीस से हमारा ये तैंतीस हमारा कट ही जा रहा है, तो सीधा तीन रेशियो वन को उठाकर हम यहाँ लिख सकते थे और अपने उत्तर को प्राप्त कर सकते थे। लेकिन उसमें मुझे पता है कि कई सारे बच्चों का ये सवाल हो जाता कि सर जब आप टोटल बोला गया है तो आपने रेशियो क्यों ले लिया, इसीलिए मेरे भाई हमने यहाँ रेशियो ले लिया ताकि आपको दिक्कत नहीं आए। अब अगर हम काटेंगे तो पाँच से काटेंगे कितनी बार में कटेगा, ये हमारा ग्यारह बार में, और पाँच से मेरे भाई कटेगा सात बार में। तीन इंटू ग्यारह हमारा थर्टी थ्री हो जाएगा, सेवन इंटू वन सेवन हो जाएगा, एंड ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर आएगा। तो शुरू में लगभग हर बच्चे का जो आंसर आ रहा था वो option number A, option number A और ऑप्शन नंबर ए आ रहा था, और वहीं पर आप लोग गलती थे। अगर इस क्वेश्चन में ये बोलता कि लोगों की संख्या का अनुपात बताइए तो आप आंसर देते थ्री रेशियो वन, लेकिन क्वेश्चन में लोगों की संख्या का अनुपात नहीं पूछा। क्वेश्चन में यहाँ पर यह पूछा कि टोटल पास, मतलब यहाँ टोटल पास मार्क्स, जितने भी बच्चे पास हुए हैं उनका टोटल निकालो, जितने भी बच्चे फेल हुए हैं उनका टोटल निकालो और मुझे उसका रेशियो बताओ। तो मैंने कहा पहले तो पास करने वाले बच्चे कितने थे, तो इतने बच्चे थे, और हर बच्चे को इतना नंबर प्राप्त हुआ तो टोटल पास करने वालों के द्वारा इतना नंबर। फिर उसके बाद फेल करने वाले बच्चों का टोटल नंबर कितना था, तो फेल कितना बच्चा किया, तैंतीस बच्चा, और हर बच्चे को इतना नंबर मिला है तो ये उनका टोटल, ये पास का टोटल और ये फेल का टोटल और ये उनका रेशियो। ठीक है भाई, <clears throat> क्लियर हुआ? तो <laughs> जो दिखता है वो होता नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है तब समझना पड़ता है। अच्छा एक और बात, यहाँ जरूरी नहीं था कन्वर्ट करना, बिना कन्वर्ट किए भी हम कर सकते थे। हम सीधा सीधा यहाँ पर थ्री और वन को उठाकर एज इट इज रखते तब भी हमारा उत्तर बन जाता है, क्योंकि जब भी हमें रेशियो निकालना होता है हमें एग्जैक्ट वैल्यू की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ठीक है, आ जाइए। चलिए अब यहाँ से थोड़ा सा आसान है, आप लोगों को यहाँ से थोड़ा सा आसान लगेगा, मुश्किल नहीं लगेगा। आइए पढ़िए क्वेश्चन में क्या बोला गया जरा पढ़िए। राकेश एक कोचिंग संस्थान चलाता है और राकेश एक कोचिंग संस्थान चलाता है जिसमें 50 संकाय सदस्य हैं। 35 संकाय सदस्य का औसत वेतन हमारा सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये है। यदि सभी 50 संकाय सदस्य का औसत मासिक वेतन तीस हजार रुपये पाया जाता है तो अन्य 15 संकाय सदस्यों का औसत मासिक वेतन कितना होगा। अगले 15 मिनट मेरे साथ बने रहिए, जितना हम पढ़ा रहे हैं सीखते रहिए, बहुत अच्छे तरीके से आपको alligation समझ में आ जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से, बस सुनते रहिए मेरी बातों को। कि Rakesh Rana coaching institute having 50 faculty member, 50 लोग हैं उसके पास में। Average monthly of salary of a 35 member is इतना, and what will be the average monthly salary of other 15 member if average monthly salary of all the 50 member is found to be 30,000। यानी एक यानी एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है जिसमें पचास लोग हैं, पैंतीस लोग एक तरफ हैं, पंद्रह लोग एक तरफ हैं। तो मैं यहाँ पर क्या बोलूँगा, तो मैं यहाँ पर यह बोलूँगा कि जो उसका अपना इंस्टीट्यूट है वो कितने लोगों से मिलकर बना है, तो पचास लोगों से मिलकर बना है, ठीक है। पैंतीस लोग एक तरफ हो गए, पंद्रह लोग एक तरफ हो गए, दोनों लोगों को मिला देंगे तो पचास लोग आएँगे। तो मैं यहाँ पर क्या बोलूँगा, पैंतीस लोगों का मेरे भाई औसत वजन मुझे यहाँ लिखना है, पंद्रह लोगों का औसत वजन मुझे यहाँ लिखना है, पचास लोगों का औसत वजन हमारा यहाँ पर लिखना है, और नीचे क्या लिखेंगे तो लोगों की संख्या का अनुपात हम यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखो जो पूरा का पूरा क्लास बना है वो पचास लोगों से बना हुआ है। तो अगर हम यहाँ बात करें तो क्या हो जाएगा, तो पैंतीस लोगों का औसत वजन सैंतीस हज़ार पाँच सौ। तो ये जो सैंतीस हज़ार पाँच सौ है ये हमारा कितने लोगों का औसत वजन है, तो पैंतीस लोगों का है, तो इसको यहाँ पर लिख दिया। फिर बाकी पंद्रह लोगों का औसत वजन हम कितना मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। पूरी की पूरी क्लास का औसत वजन हमारा कितना हो जाएगा, तीस हज़ार हो जाएगा। मैंने पहले ही कहा था यहाँ पर औसत, यहाँ पर औसत, यहाँ पर औसत, और नीचे में क्या लिखेंगे, लोगों की संख्या। ये कितने लोगों का है, तो बोलेंगे पैंतीस लोगों का। ये कितने लोगों का है, तो बोलेंगे पंद्रह लोगों का। बस मेरे भाई बात खत्म। औसत, औसत, औसत और यहाँ पर संख्या, ठीक है। क्लियर है ये बात, यहाँ कोई दिक्कत की बात है, कोई परेशानी की बात है, बोलेंगे नहीं सर। अब देखिए पाँच से यदि आप काटते हैं तीन बार में, और पाँच से यहाँ पर काटते हैं आप सात बार में। कई तरीके से आप इस सवाल को बना सकते हैं। इसको बनाने के दो तीन तरीके हैं, ठीक है। तो जरा घटाओ, सैंतीस हजार पाँच सौ में से देखो इसको, इसको माइनस करो, तो सैंतीस हजार पाँच सौ में से तीस हजार अगर आप घटाएँगे तो सात हजार पाँच सौ निकल कर आएगा। तो आप यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो बोलेंगे तीन लोगों के चलते साढ़े सात हजार, तीन लोगों के चलते कितना हो जाएगा, साढ़े सात हजार। तीन लोगों के चलते साढ़े सात हजार, तो एक व्यक्ति के चलते ढाई हजार कितना हो जाएगा मेरे भाई, एक व्यक्ति के चलते ढाई हजार हो जाएगा। तो अगर एक व्यक्ति के चलते ढाई हजार हो जाएगा तो सात लोगों के चलते कितना हो जाएगा मेरे भाई, ये बताओ, सात लोगों के चलते कितना हो जाएगा, एक के चलते ढाई हजार, तो सात लोगों के चलते कितना हो जाएगा, साढ़े सत्रह हजार। देखो ठीक है, तीन के चलते मेरे भाई साढ़े सात हजार, तो सात के चलते कितना हो जाएगा, तो बोलोगे साढ़े सत्रह हजार मेरे भाई। कितना बोलोगे, तो बोलोगे सर साढ़े सत्रह हजार यहाँ पे। अब देखो क्या होता है, alligation का एक नियम होता है। आप ये देखो, इसमें आपने इसको जोड़ा है तो ये मिला है, इसमें से आप इसे घटा दो तो मेरे भाई एक्स मिलेगा, यानी एक्स का मान हमारा कितना आ जाएगा, तो एक्स का मान हमारा तीस हजार हो जाएगा, और उसमें से कितना घटाना होगा, सत्रह हजार पाँच सौ, तो आपको मिलेगा मेरे भाई साढ़े बारह हजार। अगर बच्चों एकदम बेसिक वाला कैलकुलेशन आप रखेंगे ना तो कभी भी सिलेक्शन आपका नहीं हो पाएगा, ध्यान रखिए। थोड़ा सा अच्छा कंसेप्ट आपको बनाना पड़ेगा, थोड़ा सा अच्छे कैलकुलेशन आपके होने पड़ेंगे, तभी आप बाकी लोगों की भीड़ में आगे बढ़ पाएँगे, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा।
ठीक है, ये alligation का एक ट्रिक होता है, एक तरीका होता है कि अगर मुझे इसमें इसको जोड़ने पर ये मिल गया है तो अगर एक तरफ मैंने जोड़ा है तो दूसरी तरफ मैं क्या करूँगा, घटाऊँगा। तो दिस प्लस दिस बराबर दिस, तो दिस माइनस दिस बराबर दिस हमें यहाँ पर ये मिलने वाला है। जब आप दो तीन क्वेश्चंस को यहाँ लगाना शुरू करेंगे ना, तब आपको मेरे भाई फ़ायदा महसूस होगा और चीज़ें क्लियर होंगी। जैसे आप एक और क्वेश्चन को यहाँ देखिए, आपको और बढ़िया तरीके से समझ में आएगा। देखिए इस सवाल को क्या बोला गया है। In a class of 60 student 20 are girls, the average weight of the boys in a class is इतना, while that of a girl is 35 kg. What is the average weight of entire class? Correct to two decimal place. वही क्वेश्चन जो मैंने आपको शुरू में समझाया था कि ये क्लास दो भागों में बटा है, लड़के तथा लड़कियों से। लड़कों का औसत इतना है, लड़कियों का औसत इतना है, पूरे क्लास का औसत हमारा कितना होगा। आ गया ना वही सवाल वापस से घूम के। ठीक है, तो पढ़ो। 60 विद्यार्थियों की एक कक्षा में 20 लड़कियाँ हैं। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, एक तरफ हम गर्ल्स लिखते हैं और एक तरफ हम बॉयज लिखते हैं। नंबर को हम कहाँ लिखते हैं, तो नंबर को हम लोग लिखते हैं नीचे। ठीक है, छोटी छोटी बातें, जैसे मानो कोई बच्चा है यहाँ पर, वो सोच रहा है हम किसको कहाँ लिखे, तो बोलेगा 60 विद्यार्थियों में 20 लड़कियाँ हैं, ये लड़कियों की संख्या कहाँ लिखी जाएगी, तो संख्या हमेशा नीचे लिखी जाती है, संख्या हमेशा नीचे लिखी जाती है, तो लड़कियों की संख्या हमारी नीचे लिखी जाएगी। 60 में अगर 20 लड़कियाँ हैं तो लड़के हमारे कितने हैं, तो 40 हैं। लड़के हमारे कितने हैं, तो 40 हैं। अब आ जाओ यहाँ पर, लड़कों का औसत भार 40 किलोग्राम है, तो लड़कों का औसत भार, तो औसत कहाँ लिखा जाता है, ऊपर। तो लड़कों का औसत हमारा कितना है, 40, तो वो हमारा ऊपर लिखा जाएगा। और लड़कियों का औसत भार 35 है, तो लड़कियों का औसत भार 35 है, तो वो कहाँ लिखा जाएगा, ऊपर। टोटल क्लास का औसत हमारा कितना है, एक्स है, तो वो हमारा लिखा जाएगा नीचे। क्या इसमें कहीं पर आपको कोई दिक्कत आया, बताइए, बोलिए, कहीं पर कोई दिक्कत आया कि सर यहाँ लड़कियों की संख्या, यहाँ लड़कों की संख्या, यहाँ लड़कियों का औसत, यहाँ लड़कों का औसत, और बीच में क्या आता है, पूरी क्लास का औसत। तो यहाँ पर अब आप कैसे सॉल्व करेंगे, इसको भी सॉल्व करने के दो तरीके हैं। अगर आप मेरे से बात करोगे तो देखो मैं आपको बता देता हूँ। एक हमारा मेथड नंबर वन है जो कि हमने आपको सिखाया है, और दूसरा हमारा मेथड नंबर टू हो जाएगा। मेथड नंबर वन सबसे पहले आप लोग समझिए यहाँ पे <clears throat> मेथड नंबर वन क्या है। तो अगर हम काटते हैं तो 20 से हम काटेंगे तो ये एक बार में कटेगा और ये दो बार में। तो बीच वाली वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, तो बीच वाली वैल्यू बराबर साइड इंटू साइड, चालीस इंटू दो कितना हो जाएगा, तो अस्सी, प्लस साइड इंटू साइड पैंतीस इंटू एक हमारा कितना हो जाएगा, पैंतीस, डिवाइडेड बाई कितना, टोटल टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री। बेस्ट तरीका है भाई, इसमें कुछ और नहीं करना होता, बस इतना करना होता है, साइड इंटू साइड अस्सी, साइड इंटू साइड इतना, डिवाइडेड बाई टोटल यानी तीन से हम भाग कर देंगे, खेल खत्म हमारा यहाँ पर। तो बोलेंगे सर ये वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आ गई है, तो ये वैल्यू हमारी निकल कर आ गई है 115। कितना निकल कर आ गया, 115। 115 को हम तीन से भाग करते हैं, तीन का सर तीन गुना नौ होगा और 25 हो गया, तीन से आठ बार में 24 हो जाएगा, एक हमारा 38.33 करके आएगा, और ये हमारा कौन सा ऑप्शन होगा, option number B for Baahubali.
ठीक है, तो ये हमारा इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। मैंने कहा ना आप मुझे अगला पंद्रह मिनट दीजिए, पूरा alligation घोल के पिला देंगे आप लोगों के दिमाग में, ये हमारा वादा है आपसे, बस मेरी बातों को सुनिए, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला गया है, एक परीक्षा में 80 छात्रों द्वारा प्राप्त किए गए औसत अंक हमारा 50 है। ये 80 छात्रों का मेरे भाई औसत अंक है। यदि उत्तीर्ण छात्रों का औसत अंक इतना है और परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने वाले छात्रों का औसत इतना है, तो परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने वाले छात्रों का अंक हमारा क्या है? कितना प्यारा सवाल है बताओ। यानी जाहिर सी बात है कि ये क्लास दो भाग में बटा है, एक पास करने वालों में और एक फेल करने वालों में। दो तरह के बच्चे हैं क्लास में। तो average marks obtained by 80 student in an examination is 50, average of pass student is 55 and number of fail student are इतना। What is average marks of student to fail the examination? मैंने यहाँ पर कहा कि भाई देखो यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो ये हमारा पास का average हो जाएगा, यहाँ पर हमारा फेल का average हो जाएगा, यहाँ पर हमारा टोटल का average हो जाएगा। ऐसे ही हम लिखते हैं यहाँ पर। और यहाँ क्या लिखेंगे, तो पास जितने बच्चे हुए हैं उनकी संख्या, जो बच्चे मेरे भाई फेल हुए हैं यहाँ पर उनकी संख्या, यही हमारा रेशियो होता है। अब जो डेटा हम वहाँ से उठाएँगे वही डेटा हम यहाँ पर मिटाएँगे, सीधी सी बात है, और कोई बात यहाँ पर नहीं है। तो बोलेंगे परीक्षा में 80 छात्र द्वारा प्राप्त किए गए औसत अंक 50 है, तो ये किसका औसत अंक है, 50 किसका है, पास वालों का है, फेल वालों का है, टोटल का है। तो बोलोगे पूरे के पूरे 80 छात्रों का यानी टोटल का है, टोटल का औसत 50 है, तो यहाँ पर इसको मिटाएँगे और यहाँ पर इसके जगह पर क्या लिखेंगे, तो इसको मिटा के मेरे भाई टोटल का औसत यहाँ लिखेंगे। फिर अगला लाइन पढ़ो, उत्तीर्ण छात्रों का औसत अंक 55 है, पास करने वालों का average जो है वो हमारा 55 है, तो पास करने वालों का average मिटाओ और यहाँ पर पास करने वालों का average लिखो, ठीक है। और परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या, ये संख्या है औसत नहीं है, कंफ्यूज मत होना, औसत अलग है संख्या अलग है, औसत को ऊपर लिखते हैं संख्या को नीचे लिखते हैं। तो ये जो बोला गया परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या है, ये हमारा क्या है, तो number of student to fail, और फेल करने वाले बच्चे कितने हैं 30, फेल करने वालों का नंबर कितना है 30, तो फेल करने वालों का नंबर जो है वो यहाँ लिखेंगे। सिंपल सी बात है यहाँ पे, ठीक है। परीक्षा में अनुत्तीर्ण छात्रों का औसत अंक हमारा क्या है, ठीक है। अब पहले मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर पूरे क्लास में कितने बच्चे थे, 80 बच्चे थे, 80 में फेल करने वाले 30 है, तो पास करने वाले कितने होंगे? कॉमन सेंस लगाना, बोलोगे गुरुदेव 50। 80 बच्चे थे ना, 30 फेल हो गए तो पास कितने हैं 50। तो यहाँ पर ये वाला संख्या ऑटोमेटिक अपने बुद्धि का प्रयोग करके निकालना था, 80 में से 30 माइनस कर दो तो 50 बचेगा। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर क्या इस फेल का average नहीं निकाल सकते हो? क्वेश्चन में यही बोला गया ना, what is average marks of student to fail. Fail करने वालों का यहाँ पर जो है औसत हमारा कितना है, निकाल सकते हैं कि नहीं? तो बोलेंगे हाँ सर। तो फेल करने वालों का औसत अगर हम बात करते हैं तो बोलेंगे सर ये हमारा हो जाएगा एक्स।
ठीक है, अब वही मेथड जो हम आपको बताए हैं आप उससे निकालिए कि बीच वाली वैल्यू यदि आपको निकालनी है, ये बीच वाला वैल्यू निकालना है तो side into side, side into side, तो साइड इंटू साइड का मतलब पचपन इंटू पाँच प्लस हमारा साइड इंटू साइड यानी तीन इंटू एक्स हमारा, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा टोटल, तो टोटल हमारा कितना है पाँच प्लस तीन हमारा आठ है तो आठ। ठीक है, तो फिर से रिपीट करता हूँ, यहाँ पर साइड इंटू साइड हम कर देंगे, फिर यहाँ पर साइड इंटू साइड कर देंगे, तो side into side plus side into side divided by कितना टोटल यहाँ पे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ पचे हमारा कितना हो जाएगा चार सौ हो जाएगा, पचपन का पाँच गुना हमारा कितना हो जाएगा तो बोलेंगे सर दो सौ पचहत्तर और प्लस हमारा कितना हो जाएगा तीन एक्स। चार सौ में से दो सौ पचहत्तर अगर हम निकाल देंगे तो एक सौ पच्चीस हमारा निकल कर आएगा और ये हमारा हो जाएगा तीन एक्स के बराबर। अगर हम एक्स का मान निकालेंगे दोस्तों तो देखो तीन से भाग करो, तीन चौके बारह, तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, forty one point six six option number A जो है करेक्ट आंसर आएगा। आ जाओ चलो अब एक और क्वेश्चन देखो, मुझे लगता है ये वाला सवाल आप लोग बना दोगे, आवश्यकता मेरी यहाँ पर नहीं है, खुद पढ़ लीजिए, देख लीजिए आप सबको क्लियर हो जाएगा। एनटीपीसी सीबीटी टू का ये क्वेश्चन है कि पिछले 12 महीनों के दौरान सुनिधि ने औसत इतने रुपए प्रति माह की कमाई की है। 12 महीने में हर महीने का औसत बासठ सौ पचास है। पहले 10 महीने के दौरान उसका औसत कमाई हमारा इतना था और अंतिम के दो महीने की अवधि के दौरान सुनिधि की प्रति माह की औसत कमाई कितनी थी, ये बोला गया। बारह महीने का औसत दे दिया, दस महीने का औसत दे दिया, दो महीने का औसत पूछ रहा है। क्या बोलेंगे? बोलेंगे सर देखो दस महीने का average यहाँ पर लिखेंगे कि दस महीने का average कितना है, दो महीने का average जो है वो यहाँ पर यहाँ कितना है और बारह महीने का average जो है वो यहाँ पर कितना है। ठीक है, तो ऊपर में क्या लिखते हैं average और नीचे में क्या लिखेंगे रेशियो। ये दस महीने का औसत है तो यहाँ टेन लिखेंगे और ये दो महीने का औसत है तो मेरे भाई कितना दो मंथ, यहाँ कितना हो जाएगा तो दस मंथ हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा तो दो मंथ हो जाएगा। क्लियर है ये बात? यहाँ पे कोई परेशानी की बात है, कोई दिक्कत की बात है तो बता दो कि सर दस महीने का औसत एक तरफ, दो महीने का औसत एक तरफ, बारह महीनों का औसत एक तरफ और नीचे में क्या होगा तो महीनों का अनुपात कि ये कितने महीनों का है। जैसे दस लोगों का अगर औसत है तो दस लोग, बीस लोगों का औसत है तो बीस लोग, उसी तरीके से कितने महीनों का औसत है दस महीने का तो दस महीना नीचे, और ये कितने महीनों का औसत है तो दो महीना तो दो महीना मेरे भाई नीचे यहाँ पे। अब देखते चलिए जो डेटा दिया गया उसको लिखिए और मिटा दीजिए। बारह महीनों का औसत बासठ सौ पचास है तो यहाँ मिटा के बारह महीनों का औसत लिखो और वो कितना है तो बासठ सौ पचास है। ठीक है, उसके बाद दस महीनों का औसत अंठावन सौ है तो यहाँ दस महीनों का मिटा के मेरे भाई दस महीनों का औसत लिखो और वो कितना आएगा तो अंठावन सौ। दो महीनों का औसत हमसे पूछा है तो दो महीनों का औसत हम कितना मान लेंगे तो एक्स मान लेंगे, तो यहाँ पर हमारा एक्स हो जाएगा। और यहाँ रेशियो होगा मेरे भाई किसका, मंथ्स का रेशियो होगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो हम बोलेंगे सर यहाँ पर कितना है तो दस मंथ है यहाँ पे, समझिएगा इस बात को लेकर। और यहाँ पर रेशियो हमारा कितना होगा यहाँ पर हमारा रेशियो हो जाएगा दो मंथ का। यहाँ पर हमारा रेशियो कितना हो जाएगा? दो मंथ का। अगर हम काटेंगे तो यहाँ पर वन और फाइव के रेशियो में कटेगा। कितने रेशियो में कटेगा मेरे भाई? यहाँ पर तो वन और फाइव के रेशियो में कटेगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं मेरे भाई दो तरीके सवाल को सॉल्व करने के, जैसा मैंने शुरू में कहा था। ठीक है, तो बोलोगे सर देखो बीच वाली जो वैल्यू होती है यानी जो बासठ सौ पचास होती है, तो बासठ सौ पचास हमारी जो होगी वो बराबर होगी साइड इंटू साइड के, यानी यहाँ पर होगा अंठावन सौ इंटू हमारा कितना देखो होता है ना साइड इंटू साइड मेरे भाई यहाँ पे प्लस साइड इंटू साइड यहाँ पे, तो बोलोगे अंठावन सौ इतना into x plus x into हमारा वन, ठीक है, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा टोटल फाइव प्लस वन हमारा सिक्स। तो इसको सॉल्व करेंगे तो एक हमारा आंसर ऐसे निकल के आ जाएगा। और वहीं दूसरा तरीका जो हमने आपको बता रखा है, स्किप नहीं किया था मैंने बताया था, ठीक है, इसको सॉल्व कर लेना तो आ जाएगा। और वहीं दूसरा तरीका जो बच्चों हमने बताया था वो मैंने क्या बताया था, तो वो मैंने बताया था कि यार बहुत आसान तरीका है, बहुत आसान सी चीज़ है, छोटी सी चीज़ है। आप ऐसे देखो, आप एक काम करो, ये बड़ा है ना तो इसमें से इसको माइनस करो, इसमें से जब आप इसको माइनस करोगे तो कितना आएगा मेरे भाई, 450 आएगा। कितना आएगा तो 450 आएगा मेरे भाई। तो आप यहाँ पर क्या बोलोगे, तो बोलोगे गुरुदेव देखो एक के लिए 450, एक के लिए 450, तो पांच के लिए कितना हो जाएगा, 450 को इससे गुना करो तो 2250 होगा। कितना होगा तो 2250 होगा। अब छोटी सी बात को समझना दोस्त यहाँ पे, ठीक है, इसमें से इसको घटाने पर यह आया है कि इसमें इसको जोड़ने पर ही आया है, बोलो क्या करने पर आया, कमेंट में बताओ, माइनस करने पे या प्लस करने पे। तो बोलोगे इसमें से ये माइनस करने पर ही आया, तो अगर एक तरफ माइनस कर रहे हो तो दूसरी तरफ क्या करोगे, प्लस करोगे, दूसरी तरफ क्या करोगे, प्लस करोगे। तो इसमें से इसको माइनस कर दिया तो ये आ गया, इसमें अब इसको प्लस कर दो तो ये आ जाएगा। क्लियर हिसाब किताब भाई, इतना आसान कहाँ सीखा होगा सोचो यार, बढ़िया तरीके से। तो क्या बोलोगे, तो बोलोगे x की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, बासठ सौ पचास में बाईस सौ पचास को जोड़ दीजिए, ये हमारा x का मान निकल के चला आएगा, और वो हमारा कितना होगा तो पिचासी सौ सर, कितना हो जाएगा तो पिचासी सौ, ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। उत्तर नंबर सवाल लास्ट है, और ये सवाल अगर आपने बना लिया तो संपूर्ण alligation वाला जो कंसेप्ट है उसका रिवीजन हो जाएगा। चलिए आइए साथ पढ़ते हैं, सवाल को बनाने की कोशिश करते हैं। एक कक्षा में बेहतर विद्यार्थियों में से लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से 40% अधिक है। एक परीक्षा में सभी विद्यार्थियों का औसत अंक तिरसठ है। यदि लड़कियों का औसत अंक लड़कों की तुलना में 30% अधिक है तो लड़कियों का औसत अंक कितना होगा? ये भी सवाल हमारे आईसीआर मेंस का क्वेश्चन है। कैसे बनाएंगे देखिए, सेम तरीके से पहले मुझे पता कर, पढ़ने के बाद सवाल में पता चल गया, एक तरफ लड़कियों का औसत कहा गया, एक तरफ लड़कों का औसत कहा गया, एक तरफ टोटल का औसत कहा गया है। मतलब यहाँ पर हमें क्या लगाना है तो alligation लगाना है। क्या लगाना है मेरे भाई, alligation लगाना है। और alligation जब प्रयोग करना है दोस्त यहाँ पर तो हम क्या करेंगे, तो हम बोलेंगे सर देखिए यहाँ पर एक तरफ हम लड़कों का औसत लिखेंगे, यहाँ बॉयज का average.
एक तरफ हम क्या लिखेंगे, गर्ल्स का average, एक तरफ हम क्या लिखेंगे, टोटल का average. यहाँ पर क्या लिखेंगे मेरे भाई, बॉयज़ की संख्या लिखेंगे, और यहाँ पर क्या लिखेंगे तो गर्ल्स की संख्या लिखेंगे। पूरा पूरा यहाँ पर सारी बातें लिख देंगे। अब जैसा मेरे भाई यहाँ बोला गया एक एक लाइन यहाँ से पढ़ेंगे और यहाँ पर अपना डेटा जो है वो हम लिखते चलेंगे। तो पढ़िए जरा, कक्षा में बेहतर विद्यार्थियों में से लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से 40% अधिक है। बेचारियों का जो भी संख्या होगा उससे ये 40 परसेंट अधिक होगा। तो क्यों ना एक काम करते हैं, हम यहाँ पर जो है वो इसे 100 मान लेते हैं। अगर लड़कियों की संख्या को हम 100 मान लेंगे तो इससे 40 परसेंट अधिक ये कितने हो जाएँगे, 140। अब आप बोलोगे सर हम इस एक सौ <clears throat> यहाँ पर इस बहत्तर का क्या करें, कुछ मत करो, इसको रहने दो, क्योंकि जब रेशियो ही लेना है तो मेरे भाई एग्जैक्ट वैल्यू की क्या आवश्यकता है, कोई आवश्यकता नहीं है। ये पागल बनाने का काम है और कोई काम नहीं है, समझ गए। तो यहाँ पर number of boys 40 percent more than number of girls, तो जो भी है उससे 40 परसेंट ज्यादा मान लेते हैं, ठीक है। Average score of all the student in a test is 63, पूरे बच्चों का औसत 63 है, तो 63 को यहाँ लिखोगे, यहाँ लिखोगे, बीच में लिखोगे, बोलोगे टोटल का है तो बीच में लिखेंगे, इसलिए 63 हमारा बीच में रहेगा, तो यहाँ पर 63 को बीच में लिखा जाएगा, ठीक है। Average score of girls is 30 percent more than the boys, girls का जो औसत है वो इससे 30 परसेंट ज्यादा है। कितना है मेरे भाई, 30 परसेंट ज्यादा है। तो अगर मेरे भाई 30 परसेंट ज्यादा है तो यानी अगर ये 10 है तो ये 13 है, या ये 100 है तो 130 है, किसी भी तरीके से कह लो। 100 का 30 परसेंट तीस होता है तो इसे 100 मानोगे तो 130 बन जाएगा। या यदि यदि इसे मेरे भाई यहाँ पर आप क्या करते हो, यदि आप इसे 10x मानते हो तो इसका 30 परसेंट तीन होता है, ठीक है। 10x का मेरे भाई देखो 10x का 30 परसेंट कितना होगा, तो 10x का 30 परसेंट मेरे भाई यहाँ पर तीन होगा, तो बोलोगे सर तीन होगा तो इसमें तीन ज़्यादा है यानी ये तेरह हो जाएगा, ठीक है। इतना तो छोटा मोटा परसेंटेज आप लोग को आता होगा, इतना मान के चलते हैं, तो ये हमारा तेरह एक्स हो जाएगा, ठीक है। Average स्कोर ऑफ गर्ल्स मेरे भाई, गर्ल्स का हमारा औसत पूछा गया कि ये लड़कियों की संख्या का हमारा औसत कितना होगा। हालाँकि ये तेरह का मल्टीपल है और तेरह का मल्टीपल देखो ये गर्ल्स का क्या होगा, तेरह का मल्टीपल। तो एक काम करो, क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले ये देख लो तेरह का मल्टीपल कौन सा है। अगर एक ही ऑप्शन तेरह का मल्टीपल निकला तो उसी को टिक करके आगे बढ़ जाना। तो हमने यहाँ पर कहा तेरह का पाँच गुना पैंसठ होता है और ये पैंसठ ये भी तेरह से कटेगा, तेरह का पाँच गुना पैंसठ हो गया मेरे भाई, और, और सेवेंटी एट, तेरह छक अठहत्तर, ये भी हमारा कट रहा है। दो ऑप्शन हम कट रहे हैं तो रिस्क नहीं ले सकते हैं। अगर मानो सिर्फ एक ही ऑप्शन कटता तो सिर्फ हम तेरह के मल्टीप्लिकेशन के आधार पर चले जाते हैं, हालाँकि दो दो ऑप्शन कट रहे हैं तो हमें तो सॉल्व करना पड़ेगा। बीस से अगर हम काटेंगे पाँच बार में, बीस से काटेंगे सात बार में, सॉल्व कर लो दोस्त। यहाँ पर क्या बोलोगे, बीच वाली वैल्यू 63 बराबर साइड इंटू साइड, सात इंटू दस कितना हो जाएगा सत्तर मेरे भाई। फिर यहाँ साइड इंटू साइड तेरह पचे कितना हो जाएगा पैंसठ मेरे भाई, और डिवाइडेड बाई टोटल यानी सात जमा पाँच हमारा बारह हो जाएगा। सॉल्व कर लो, बारह तीन छत्तीस, ठीक है, बारह छक बहत्तर और तीन हमारा पचहत्तर, और सात छः तेरह मेरे भाई एक सौ पैंतीस यहाँ पे।
ठीक है। यदि हम इसी में काटते हैं तो x का मान हमारा कितना निकल कर आ जाएगा, अगर आप चाहोगे तो नौ से कटेगा तो नौ से यहाँ पर पंद्रह बार में, और नौ से कटेगा तो नौ अठे बहत्तर, नौ चौके छत्तीस, तीन से और काटो तो पाँच बार में, और तीन से और काटोगे तो मेरे भाई तीन दूनी छः, तीन अठे चौबीस, यानी फाइव एक्स का मान हमारा इतना है। तो एक्स का मान अगर हम निकालेंगे, ठीक है, तो ये हमारा 5.6 करके आ जाएगा। भाग कर लेना मेरे भाई इसको यहाँ पर, तो तुम्हारा 5.6 आ जाएगा। और अगर 5.6 आ गया तो average स्कोर ऑफ गर्ल्स बोला गया, तो इसीलिए गर्ल्स की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर पर्टिकुलरली, तो गर्ल्स की वैल्यू हमारी कितनी है, तेरह इंटू एक्स, यानी तेरह इंटू पाँच पॉइंट छः है, तेरह पचे पैंसठ, तेरह छः अठहत्तर, पैंसठ, और मेरे भाई ये सेवेंटी टू पॉइंट एट हमारा आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। ठीक है, तो बढ़िया से पढ़ाई करना, जितनी करा दी है उतनी क्लासेस को बढ़िया से सीखो, बाकी मिलेंगे अगली क्लास में, ठीक है। चलो मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए, इतना जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thank you.